आजगल की वागदोडवरी जिन्दगी में तन और मन का स्वस्थ होना बहुत जरूरी है। इसके लिए स्वस्थाहाफ, व्याम और स्वस्थादोतों का पालन करने की भी अनिवारी रूप से आवशकता है। ये अच्छी आदत हैं हमारा संपूर्ण विकास करती हैं, जिससे हम अपने लक्षो के एक कदम और करीब पहुंच सकते हैं। स्वस्था जीवन से लिए अपना कर आप कई सारी दिख समझाओं से भी बच सकते हैं। इसके अलावा आप मांसिक रूप से भी स्वस्थ रहते हैं, जिससे आप अपने नीजी जीवन में खुश्याल रह सकते हैं। तो चलिए जानते हैं स्वस्थ रहने के लिए आपको कौन से आदत हैं अपनानी चाहिए। पहली है जल्दी उठना। सुबह जल्दी उठने के कहीं फायदे होते हैं। जल्दी उठने से आपको ध्यान या व्याम करने का समय मिल जाता है। इससे आप दिन पर अच्छा मैसुस करते हैं। दूसरा है व्याम, ढोजाना व्याम करने से आप फिट और स्वस्त रहते हैं, पसीने के जरी सरी से सबी विशाक परदात बाहर निकल जाते हैं, और इससे आपको blood circulation भी पढ़ता है, व्याम करना आपकी तोचा और बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तीसरा है गर का बना नास्ता, बहुत से लोग वजन कम करने के लिए सुबे का नास्ता, इसकिप करने में विश्वास करते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल न करें, नास्ता छोड़ने से आपको अधिक भूग लगती है, फिर आप अपने सरीर की जरूरस से ज्यादा खा लेते हैं, चौता है प पारियों के सुची तैयार करें, एक टू-डू लिस्ट तैयार करने के आदर डालें, जिससे आपको अपने लक्षों को निर्दा दित करने या अपने दिन की योजना बनाने में मनित मिलेगी, यह आपको उन कामों को अन्तिम समय पर करने से रोखता है, जिससे आप तनाव में आ सकते हैं, छटा है healthy drink, स्वस्थ शरीर के लिए आप ग्रीन टी जैसे स्वस्थ विकल उपगा चनाव कर सकते हैं, ग्रीन टी एंटी ऑक्सिडेंट से बरपूर होती है, और यह तनाव दूर करने में भी लबकारी होती है, साथवा है active ray, लिप्ट लेने के बजाए सीड प्रोटीन के मात्रा को नियंद्रित कर सकते हैं, इसलिए बारगे खाने को कम से कम करें और करका खाना ही खाएं, नौमी आदत है अच्छी नीन, रात को अच्छी नीन टनाव के इस्तर को कम करने और मस्तिक से गारे पढ़नाली में सुदार के लिए मैत्व पूने, इसलिए स्वस्थ टीवन सेली, फिट सरी और दिमाग के लिए देर रात तक जागने के आदत को छोड़ दे, जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं, अच्छी लगी हो तो शेयर करें